नमस्कार दर्शक मित्रों, हुँ अब रहार आपनो स्वागत करूशू इंडिया नियूस गुजरातना खास बुलिटी नापनो सुरत माँ समाचार जूशू विगतवार तो कॉंग्रेस ना सांसद राहूल गांधी द्वारा एक सभा दर्म्यान मोधी अटगमुद्दे करायली टिपणी ना केस माँ आज रोज सूरतनी अदालते फैसलो समणावियो आ केस माँ नामदार कोणतवारा राहूल गांधी ने बे वर्शनी सजा अने पंदर हजार रुपयानों दंड फटकार वमावियो शे जो के हाल राहूल गांधी ने 30 दिवसना जामीन मढ़िया आज़े करना टकना कोलार गाम मां 13 मी एप्रेल बेहजार ओगनेस ना रोज सांसद अने कॉंग्रेसी नेता राहूल गांधी ये चुटणी सभामा कहिवा दू कि नीरव मोदी, ललित मोदी, नरेंदर मोदी नी अटक केम कोमन छे, बधा चोर नी अटक केम मोदी जी छे राहू ना निवेदन ने लईने भाज़पना धारसभिय अने पूर्व मंत्री पुर्णे समोदी एक सुरत कोट मा तेमनी विरुद अपरादिक मानहानी नो केस दाखल करियो हतो आ केस नो आज रोज चुकादो होवा थी राहूल गांधी सुरत आविया हता दिलहिती फ्लाइट मा रावेला राहूल गांधी नो एरपोर्ट पर थी कोट आवना रस्ते त्रोंट जुग्याए सुरत शहर अने बीजा शहरों थी आवेला कॉंग्रेसी होद्देदारों द्वारा भव्य स्वागत करवा मा अभी हतो त्यार बाद सवारे अग्यार कल्ला के राहूल गांधी ए कोट मा प्रवेश करता केस ने सुनावनी शरू करवा मा अभी हती जमा बन्ने पक्सुनी अंतिन दलीलों सांपडिया बाद नामदार कोट द्वारा राहूल गांधी ने आकेस मा दोशी जाहर करी बेवरशनी सजा अने पंदर हजार रुपया नो दंड फटकार्यों होतो सजा संब्लाविया बाद राहूल गांधी ना वकीले जामिन अर्जी मुक्ता कोटे राहूल गांधी ना त्रीस दिवसना जामिन मंजूर करिया हता जिमा सूरत ना नैसत देसाई और हसमुक देसाई राहूल गांधी ना जामिन दार बनिया हता जामिन मडियाबाद राहूल गांदी ये सरकित हास मोची कांग्रस ना आगयवानों अने कारे करताओ साथे चैर्शा करी हती राहूल गांदी ना वकीले अमामले हाइकोर्ट मा जवानी तैयारी बताविश है राहूल गांदी को सजा सुनाई जा चुकी है दो साल की सजाद सुनाई गई है और अभी वो जामीन मुक्त हो कर गए है हम उन पूर्णिस बैं मोधी के जो एड़ोकेट है उनसे बात करने की कोजिस करते है कितन बाई क्या प्रोसीडिंग रही आज और किस धारा पर राहूल गांदी को सजाद सुनाई गई आगे क्या प्रोसीडिंग हुई और राहूल गांदी का क्या निवे दन रहा कोड के अंदर राहूल गांदी जी ने आधे भी सुप्रीम कोर्ट को लेता टिकपन ही थी वहां उन्होंने रिटन एपोलोजी फाइल थी तो वो ऐसे डैफेमेट्री स्टेट्मेंट तर रहे है और करने थे मानसित्ता घरा रहे है और जब राहूल गांदी ये MP है तो MP तरतव यो होता है ताइडे था पालन तरना वो काईदा बनाते हैं संसत में ताइडा धड़ता है उनका पालन 130 तरोड जनता तरती है तो उस संजोद में जब 700-800 संसत सब्या या राजिय सब्याते सब्या ताइडा बनाते हैं तो सबसे पहले पालन तरनेती जिम्मेदारी उन लोती होती है जब वो लोत काईदा तोड़ते है तो वहाँ गंबीरता और बढ़ जाती है हमने कोड को वो संजोद बताया और कोड ने हमारी दलीले मानी और दो साल उनको मेर्जिमम पनिस्मेंट एवर्ट दिया है अभी जो उनको जमानत मिली है तो आगे क्या प्रोसीडिंग हो राहुल गांधी जी तो तीस दिन ते लिए जमानत पर छोड़ने ता हुकम ते हाँ वो प्रोसीजरल है और तीस दिन तर जो सजाती हुए नामदार कोड ने वो सब्सक्राइबशन में रह दी यदि तीस दिन में राहुल गांदी जी अपील करते हैं तो उनको एपेल एड़ कोड में फिर बेल एप्लिटेशन फाइल तरनी पड़े दी और वहां से जमानत लेनी पड़े दी और फिर जो भी चुता ला है वो सेशन कोड में आदे आएदा तो यह जो थे पूर्णेश भोदी के एड़ोकेट थे गेतन भाई देशमवाला जिनोंने बताया कि राहुल गांदी अभी अपील में जाएंगे और वहां पर जमानत लेकर आगे की प्रोसीडिंग होगी तब तक के लिए उनकी सजा सस्पेंड की गई है और फीस दिन के कॉंग्रेस नेता राहुल गांदी विरुद थैला मानहानी केस मा आज जे सुरत कोटे सजजानों एलान करियों छे जिमा कोटे बे वर्षिनी सजजा अने 15,000 रुप्यानों दंड करियों छे तेरह आज जी आवेला फैसला बाद कहीं पे खुशी कहीं गम जेओ माहूल सरज करियों होतो आ केस मा आजे चुकादों आवियों छे जिमा राहुल गांदी ने बे वर्षिनी सजा अने 15,000 रुप्याना दंड नी सजा समधावा मा आवी छे आ चुकादा बाद राहुल गांदी ना वकीले जामीन मांग्या हता अन तरत अज 30 दिवस ना जामीन आपवा मा आविया हता अवे राहुल गांदी आ केस निलाई ने हाई कोट मा जशे एवु जानवा मणियों शे गबराई हुई बारती जनता पालती ये मानती है कि राहुल जी को परेशान करने से जैल की धमकी देने से उनका शासन सलामत रहेगा अरे जैल में डालने से आप परेशान करने से ना कंस का सलामत रहा था ना अंग्रेजो का रहा था तेकनिकल प्रोसीजर होती है इसमें मैक्स टू मैक्स पनिश्मेंट कर दिया हो नहीं सकता है इसमें मैं खुद एक लॉयर हूँ क्या किसी ऐसे के इसमें मैक्स टू मैक्स पनिश्मेंट हो सकती है पर इसमें अप राहुल गांदी को ये डरा नहीं सकते हैं आज जो कोट के अंदर फैसला आया है उसके बारे में बताइए आज कोट ने क्या नोटिंग किया है वो सब सबको मालूम हो गया आप तो पूरे भारत वर्श के लोगों को कि आज नामदार कोट ने सजा फरमाई है कोट का निरने का हर्दिक स्वागत है करनाटक ना कोलार गाम मां 13 एप्रिल 2009 न दिवसे सांसद आने कॉंग्रेसी नेता राहुल घांदी ए चुटनी सभामा कहिव दू कि नीरव मोदी, ललित मोदी, नरेद्र मोदी नी अटक केम कोमन छे बधा चोर नी अटक मोदी केम छे राहुल ना आ निविदन ने लईने भाजपना धारा सभ्य औने पूर्व मंत्री पुल्णे समोदी ए सुरत कोट मा तेमनी विरुद अपराधिक मानहानी नो केस दाखल कर्यो हतो आ केस मा सुनावनियों थाई औने आजे सुरतनी अदालते मानहानी केस मा चुकादो आपयो हतो राहुल गांदी सुरत कोट मा हाजर रहिया हता सुरतनी अदालते आजे चुकादो आपता मानहानी केस मा राहुल गांदी ने दोसित जाहिर करिया हता कलम 490 अने 500 मुझब तिमने बे वरसनी सजा सम्धावा मा आवी हती अने 15,000 रुपया नू दंड करवा मा आवी होतो राहुल गांदी ना वकीले राहुल वती आ केस मा जामीन मांगता अदालते ते मंजूर करिया हता राहुल गांदी सुरत कोट मा थी निकडी ने सरकीट आउस पहुचिया हता जियां दक्सेन गुश्रात ना कॉंगरसी आगेवानों साथे चर्चा करी हती सुरत ने कोट मां कॉंगरस ना पूर्व प्रमुक अने दिगजनेता राहुल गांदी ने कोटे दोशी ठेरवी बेवर्शनी सज्जाफट करी छे जो कि तेम ने जामिन पर मड़ी गया छे तेरह राहुल गांदी ने मुश्किली वधारी ने दिल ही थी डायमंड नगरी सुरत मां धक्का खावा मजबूर करनार अने केस करनार पूर्णेश मोदिये कहिँ हतों के राच्किय पक्ष्णी रीते अमें अलक्ष छे परंत्वा मुद्धो राच्किय नती एक सामाजिक प्रश्न छे जो ते कोट मां केस करियो आजे जे चुकाद आवियो छे तेनू अमें स्वागत करिये छे लोकसबानी चुटणीना प्रचार दर्मियान राहूल गांदिये तेर एपरिल बिहजार ओग्णिसमा नरेंद्र मूदी पर निशान ताकता तेमने देश ना कोभांडो नी वात जाहिर मंचपर्थी करी हती ए समय दर्मियान जे अलग-अलग कोभांडो बहार आविया हता एमा नीरों मूदी अने ललित मूदी ना नाम पन बहार आविया हता राहूल गांदिये जाहिर मंचपर्थी कही हतु कि ता तमाम को भांडियो औने चोरूना नाम पाचर नी अटक मोधी जुकेम होई शे तमाम मोधी चोर होई शे ए प्रकार नू निवेदन करता तेज घर ना मोधी अटक धरावता समाज मा रोश व्यापियो हतो सुरत विधान सबाना धारसबिय पूर्णेश मोधी द्वारा राहूल गांदी सामे मानहानिनों के सुरत कोट मा दाखल करायो हतो अबाबते फरियादी पूर्णेश मोधी साते खास वाचीत सुरत स्तीत अमारा ब्यूरो चीफ जैश सोनी करी हती आओ जो ये सुं कहियो पूर्णेश मोधी राहूल गांदी ने सजा थया पची जो ये मामला आपनी दर्श करवाया था वो 2019 का मामला है कि उस टाइम पर क्या माहौल था कि चुनावी माहौल के अंदर उन्होंने ये स्टेट्मेंट दिया था और और आज जो कौट के अंदर फैसला आया है उसके बारे में बताइए आज कौट ने क्या नोटिंग किया है वो सब सबको मालूम हो गया आप तो पूरे भारत वर्श के लोगों को कि आज नामदार कौट ने सजा फरमाई है कौट का निर्ने का हर्दिक स्वागत है तो जो पूरे भाई मोदी है उन्होंने कहा कि कौट का जो फैसला आया है उनका वो सवागत कर रहे है और जो मामला था 2019 का राहूल गांदी के खिलाब उचके अंदर उनकी जीत हुई है कैमरामेन रवी वेंडे के साथ जैस सोनी इंडिया न्यूस सूरत नौसारी मा बाविसमी मार्श थी प्रसिद्ध कताखार मोरारी बापुनी रामकता शरू थेचे नौसारी पंथाक मा चुला बेहजवा नौनी साल मा मोरारी बापुनी रामकता लूसी कोई मैदान खाते थे यती अने हावे जवुद्वर्षपात पुन्ह आज मैदारों पर बापोनी कथा शरू कराईचे कौशल या बेन प्रभूमल लालवानी ट्रस्ट आयोजीत रामकता माटे महत्तम तैयारियों पूर्ण करी देवाईचे कथा अंतरगत 22 मिना रोज बपोरे बेकल्ला के सिंधी गेंपना प्रितम नगर्थी रामकतानी पोथी यात्रा निकडी लुन्सी होई स्तीत कथास तड़े पोँशी हती अ कथाना मुखी आती थी तरीके मध्य प्रदेस ना महा महीर राजय पाल, नौसारी नाज मंगु भाई पतेल, गुजरात भाजपना प्रमूक अने नौसारी ना सांस सियार पाटिल, तथा वुरुन्दावन श्री धामना परम पुज्य भक्त कोकिल साई उपस्तित रह शे 9 दिवस चालनारी कत्ता माटे मूटी संख्या महा महीलाओ तत्ता अन्य स्वयम सेव को सेवा बजाऊ शे, कत्ता दर्मियान वहानोचानों पार्किंग माटे अलाएदी व्यवस्थाव पन कराई शे तथा पार्किंग्स तड़े थी कथास तड़े जवा आववा पन वहनों नी व्यवस्था कराई होवानू जान्वा मणियो शे। भीमोद सव समीती अनुसूचित समाज अने बाबा साहिबना अनुयायो द्वारा आज रोध सुरत मा एक मिटिंग नू आयोजन करी कारेक्रम ने जान करी आपफ़ा मावी हती। असाथे बाबा साहिबना विचारो लोको सुधी पहुशे अने पोताना जीवन मा उतारे अने खास करेने आजना विध्यार्तियो तिमना विचारो ने जाने ते उद्धेस्य साथे आगामें सोड में एप्रिलना रोज युनिवर्सिटीना कन्वेंशन हॉल मा भाव्या पुजोंनी करवामा आवशे आ मिटिंग मा बिमोच्व समीतीना सतीस भाई चूहान राहूल भाई सोलंकी नत्वर भाई महता कौशिक भाई गोहिल तेमज महिला आगेवानू सहित मूटी संख्या मा समाज ना आगेवानू हाजरे याहता तेमज सुरतना लोकोंने तेमज विध्यार्तियों ने भाग लेवा अने भिमोच्व समीती द्वारा आमंत्रन आपवामा आव्यूशे बंधार आना गडवाया डॉक्टर बाबा सहेब आमबेटकर ना विचारों आज नी युवा पेडी मा फेलाए अने तेओ जागरुत थाए ते माटे भिमोच्व समीती द्वारा अनेक प्रयासों करवामा आविया छे हाल भिमोच्व समीती द्वारा आयोजित कारिक्रम मा बाबा सहेब ना विचारों आने तेमनी जीवन नी जांकी लोकों समक सिलावा नू प्रयास करवामा आवियूशे हजारो टन कॉल्सो भरेला पांच बार्ज मगदला पोट पर लंगारी ने त्याती कॉल्सो खाली करी रही रहा था ते वक्ते अच्वानक वारा फर्ती पांच बार्ज ना दूरडा तूटी ने पांडिना दसमस्ता प्रवामा तरणाय ने छेक ओएन जीसी ब्रीज सुधी पहुची गया ते पैकी एक बार्ज ब्रीज नीचे थी आरपार निकली गयू जोरे बे बार्ज ब्रीज पासे आवी ने अठकी गया हाता जोके ब्रीज ने कोई नुकसान नती थयो होवना प्रात्मिक एहवाल मडिया शे सुरतमा आवेली अलग-अलग जेटी पर देश विदेश मा थी कोल्सो, लोखन, स्टील, सहिद अलग-अलग वस्तू महाकाई जहाज मा भरी ने दरियाई मार्गे आवी शे जिमा मगदला पोर्ट पर पाणी नी उंडाई नहीं हुवा थी जहाजो पोर्ट थी 10-15 नोटी कल माईल दूर उभारई ने राखी इने त्यां थी बार्ज मा सामान पोर्ट पर लावा मावी शे आवुझ एक इंडूनेशिया थी 300 भरलू जहाज मंगदला पोर्ट पर खाली थवा माटे आवी होतो पोर्ट धै दूर होवा थी बार्ज माँ खाली करी ने मंगदला पोर्ट पर लावी ने लंगारी ने 300 खाली थे रही होतो त्यारे अचानक पांचे बार्ज ना दोरडा तुटी ने पाणी ना धस्मस्ता प्रवाहमा तणाता बार्ज मास्टर पन तेने रोकी शक्या नो हता आ पांचे बार्ज ओएन जिसी ब्रेज मगदला ब्रेज नजीक आवी गया हता सुत्रोना जनाव्या मुझब पांच बार्ज मा थी एक नी उंचाई ओशी हुवा थी ब्रीज नी आरपार निकडी गई होतु त्यारे बे बार्ज नी उंचाई वधू हुवा थी ब्रीज नजिक अटकी गया हता त्यारे बीजा बे ब्रीज थी थोड़े दूर अटकी गया हता त्यार बाद आ पांचे बार्ज ने मगदल्ला ब्रीज थी मगदल्ला पोट सुधी लावा मा भारे कसरत करवी पड़ी हती सुरत जिल्ला कलेक्टर आयूसोक ना जनाविय मुझब पांच बार्ज तनाय आववानी घटना मा प्रात्मिक एहवाल मुझब ओइन जिसी ब्रीज ने कोई नुकसान थयाना रिपोर्ट मडिया न थी सुरत मा वधू एक मासूं बाड़क रखड़ता कुत्राओन होमलो करी न बच्काबरता मोटने पेटियूँच बेस्तान आर सेम प्लांट मा टॉलेट मा ते गेला पांच वर्षना बाड़क पर चारती पांच रखड़ता कुत्राओ हुम लो करी बच्च का भरता तेनी सारवार माटे नवी सिविल हॉस्पिटल मा खसेड़ वा माफ्योतो जोके फरश्पना तबीब हो ये तेने मुरूत जाहर करियो राव अंगी नवी सिविल हॉस्पिटल खाते थी प्राप्त थती विगतों मुझब मुण मध्य प्रदेस ना जांबुआनो वतनी रसूल पांडूर पतनी आने चार बाळकों साथे हाल बेस्तान आरसी एम प्लांट मा रही पतनी साथे रोड बनावानू मजूरी काम करेश आजे बपोरे त्रोण वागे ते पतनी साथे प्लांट थे एक किलोमेटर दूर मजूरी काम करतो होतो त्यारे घरे हाजर तेमनों पांच वरशनों पुत्र साहिल प्लांट मा खुला मा ज टोयलेट माटे गयो होतो ते समय त्यां रखडता चार थी पांच कुत्राओं ये तेना पर हुमलो करी तेने बचका बरिया हता और नक मारता तेने बुमाबुम करी हती आथी त्यां हाजर लोकों दूड़ी आविया हता और कुत्राओं भगावी तेना माता पिता ने जान करी हती मासुम बाड़क ने होस्पिटल खसेडाता तिया फरजपना डॉक्टर ने तेने इम्रूत जाहिर करिया हता सुरत मां डोग बाइटना अने किस्सा बनवा छता पन तंत्र द्वारा कोई पन गंबीर पगला भराता नहोवाना कारणे अनेक मासुमो भोग बनी रहाँ छे अने छता पन नगर निगमना काने भोग बननार नो अवाज नथी पहुची रहो अने हजी केटला भोग लिवासे ए वात चिन्ता उपजावी खाड़े छे सुराज जिलाना कामरेश तालुकाना घला गामना प्रगतिश्वील खेडु द्वारा मृदुला अने वीज़े अमबेज वातनी सकर टेटी नू दक्षिन गुजरात मा सव प्रतमबार सफ़रता पुरुवक आवेतर करीने अने खेडुतों मा टे प्रेरग बनिया छे प्रमेण भाई मांगुक्या ध्वारा पुताना खेतर मा नवीन खेती करवाना निर्धार साथे मृदुला अने वीज़े इमबेज आतनी सकर टेटी नू वावेतर करवा मा आवी होतु ओचा बीच अने वधू पल्प धरावती मृदुला अने विज़े इजातनी सकर टेटी नू स्वाद ला जवाब छे एक वार स्वाद चाखी जनार व्यक्ती आ टेटी नू चाहक बनी जाए छे पानी नो करकसर भरिया उप्योग माटे ड्रेप इरिगेशन तथा मल्चिंग पद्धती अपनावी जिमा ड्रेप इरिगेशन माटे राजिस सरकार द्वारा एक एकर मा पंदर हजार लेखे चार एकर मा साथ हजार नी सबसीडी मेडवी शे कामरत अलोका मा सूरत जिला मा आ वर्षे गया वर्षे में जे अलग अलग तर्बुच बने वाता हैं आम तो बागायती खेती लिला छम विस्तारों मा वदू थाई शे परन्तु सूरत जिलानी जमीन बागायती खेती अने खास करीने तर्बुच अने सकर टेटी ने माफक आवे शे एमाये बागायत विभागना अधिकार्यों नु मार्ग दर्षन अने महनत साथे मड़े एटले खेती मा चार चान लागी जाई शे एटले आटलू मात बर उतपादन मेडवी शकायों छे अम्रुदुला जातनी टेटी नी खास्य थेवी छे के टेटी मा बीज ओछा अने अंदर थी वाइट पल्प होई छे जेनों वजन 300 थी लई 800 ग्राम होई छे चार थी पाँच दिवस सारी रहे छे अने ब्रिक्स रेशियो एटले के गणपण नो रेशियो चवुद जितलो उँशो छे नर्मदा परिक्रमा वासियो सतत मा नर्मदा तेओनी साथेज छे तेनी अनुभूती करता होई छे आविज अनुभूती कराऊतो एक तिर्थ स्थान एटले के अंक्रेश्वर नू बलबला कुंड ज्या नर्मदे हरनाख जैगोष करतानी साथेज कुंडना पानी मा परपोटा रुपे उच्छुडी आ जैगोष मा पोतानो सुर्पूरावे छे जिना दर्शन मात्र थी पापो नष्ट थाएछे एवी पावन्सलीला माँ नर्मदा तिना भक्तों ने डगले ने पगले पोता न होवानो ऐसास करावीशे विस्वनी आ एक मात्रा नदीचे जिनी परिक्रमा कराईशे और परिक्रमा वासियो सतत माद नर्मदा पोतानी साथेजे छे एवी अनुभुती करता हो शे आवे जनवभoming ती करावतू एक तीर्थ स्थान एतले के अंगलेश्वर नू बलबला कुण अंगलेश्वर थी 10 किलोमीटर दूर भरूडी गाम मा भरूडेश्वर महादेव मंदिर आवरूश बरुडेश्वर महादेव आजे नील कंठेश्वर महादेव तरीकेव पूझवामा आवे छे अंकलेश्वर ए मांडविय रुषी, मारकंड रुषी, कश्यब रुषी, सहीत अनेक रुषी मुनियों नी तपो भुमी रही छे सब्त रुषियों ना पहला रुषी एवा कश्यब रुषी नी ज्यार्थी उत्पत्ती थाई त्यार्थी आश्यव मंदिर छे कश्यब गोत्र नी शर्वात जे स्थडेती थई हती एस्थड एटले भरुडेश्वर महादेव मंदिर धन्वन तरी शेत्रे कश्यब रुसी नू आश्रम आविलू छे अंकलेश्वर ना माडी एट गाम खाते कश्यब रुसी ए भगवान शिव नी आराध्ना करी वेद्य विद्या प्राप्त करी हती त्यार बाद स्तल स्तीत वेद्यनात महादेव नी स्थापना तेओ द्वारा कराई हती कश्यब आश्रम खाते भगवान शिव ना भरुडेश्वर महादेव नी स्थापना करवा मा आवि हती आश्रम ना महंत राज राजेश्वर गिरीजी महराज जुनावि हतु के तेओ सात्मी पेडी ना पद पर अहीं बिराज मान छे कश्यब गोत्र नी शिर्वात आश्रेत्र मा थाई हती अने आदी गुरू शंक्रचार्य प्रेरित आस्तर नू पुराणों मा अनेरू महत्व रहेलू शे भगवान भरुडेश्वर निलकंट महादेव तरीके सह परिवार आस्तरे बिराज मान छे नारायन बली पिंड दान जिवी विदी पन करवानू अही महत्व शे सकंद पुराण ना रेवा खंड मा आनो उलेख करवा मा व्यूशे कश्यब रिशी आस्तरम के परिशन में ही बलबुला कुंड है और ये बलबुला कुंड की एक सुन्दर महत्व है जिसको भगवान बेद व्यास ने इसकंद पुराण के रेवा खंड में लिखा कि कश्यब रिशी जी की तपस्या से प्रसंद नोकर के मा नरमदा रतना शागर के साथ में प्रगठ हुई हम जितने जोर से हरार नरमदे हर बोलते हैं उतने बलबुले निकलते हैं और बुलबुले निकलने से जो फैन निकलता है उसमें एक केमिकल इस टाइप से निर्मित होता है कि उसमें इसनान करने से चर्म रोग, कुष्ट रोग, छै रोग अभी भी ठीक होते हैं आज ना आधुनिक यूग मा पन शाक्षात चमतकारों जोई शकाईशे आकुंड मा रहिला पाणी थी, सनान करवा थी, अथवा पूताना शरीर पर पाणी लगावा थी तमाम रोग मुक्त थता होवानी मान्यताउना पगले, अनेक भक्तों ने रोग थी चुटकारों मडियोशे अने नवा समाच और माटे अब जोधा रहो, इंडिया न्यूज गुजराद, नमस्क्त